हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों हमारी case study questions की एक सीरीज चल रही है और हमने अपने matrix का एक पैसेज कंप्लीट किया था, पैसेज नंबर 3, उसी को आगे बढ़ा रहे हैं और अपना नेक्स्ट पैसेज देखते हैं, पैसेज नंबर 4। ठीक है बच्चों, ये पैसेज जो है वो आपका बेस्ड है मल्टीप्लिकेशन पर, सिंपल मल्टीप्लिकेशन पर बेस्ड है। चलो क्या है passage? To promote the making of toilets for women and organisation try to generate awareness through house call, यानी कि जो अवेयरनेस है वो हाउस कॉल्स के थ्रू है, ईमेल के थ्रू और announcement. And the cost for each mode per attempt is 50, 20 and 400। ठीक है, and number of attempts made in the village X Y Z are given below. Number of attempts दिए हैं, उनकी कॉस्ट दी हुई है और हमसे पूछा है कि हर विलेज में कितनी कॉस्ट आ रही है। सिंपल है, आप पहले क्या करें, दो matrix बनाएं। ये matrix आपका बना हुआ है एक, ये वाला matrix है, इसको आप चाहो तो P नाम दे सकते हो, और एक दूसरा जो matrix है बच्चों उसे मैं Q नाम दे रहा हूँ, जो 50, 20 और 40 ये आपके पास है। ठीक है, दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं, सही है। यानी कि जो हमारे पास P matrix है बच्चों, तो वो P matrix क्या क्या दे रहा है आपके पास, 400, 300 एंड 100, 300, 250 एंड 75, 500, 400 एंड 150। ये आपका matrix हो गया P। ऐसे ही बच्चों आपके पास Q matrix होगा जो कॉस्ट को दिखा रहा है। हमें इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है। तो मल्टीप्लिकेशन में बच्चों ध्यान क्या देना है, आपके पास जो पहला matrix है उसकी ओर ध्यान दें तो ऑर्डर थ्री बाई थ्री है, दूसरे की ओर ध्यान दें तो थ्री इंटू वन है। यानी कि पहले वाले matrix का कॉलम और दूसरे matrix की रो आपको सेम नज़र आ रही है, यानी कि मल्टीप्लाई पॉसिबल है। ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं, एक्स वाई जेड, ये मैंने ले ली इनकी कॉस्ट। आप कुछ भी कॉस्ट ले सकते हैं। ठीक है भाई, कि विलेज एक्स में जो है वो एक्स कॉस्ट ले ली, दूसरे में वाई और तीसरे में जेड। मल्टीप्लाई करते हैं, 400, 300 एंड 100, 300, 250 एंड 75, 500, 400, 150। ये हो गया पहला matrix. दूसरा है 50, 20 एंड 40। जो हमें मल्टीप्लाई करनी है वो देखो कैसे करते हैं। आपकी जो पहली आपको रो नज़र आ रही है इसकी मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वाइज, यानी कि फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम में करी मल्टीप्लाई। तो 400 into 50, 300 into 20 and 100 into 40। सही है बच्चों।
रो कॉलम। अब 300 की करनी है किसमें, पहला एलिमेंट जो आपका है 50, दूसरा आपको 250 की मल्टीप्लाई करनी है 20 में, एंड 75 इंटू फोर्टी। अब तीसरे पे आ जाओ, 500 यानी कि फर्स्ट एलिमेंट तो फर्स्ट एलिमेंट से, सेकंड एलिमेंट तो सेकंड एलिमेंट से, एंड थर्ड एलिमेंट की थर्ड एलिमेंट से। कोई दिक्कत तो नहीं। चलो मल्टीप्लाई कर लेते हैं अब और फिर एडिशन करते हैं। फोर इंटू फाइव आपका हो जाएगा twenty thousand plus six thousand plus four thousand, ये हो जाएगा fifteen thousand plus five thousand plus ये आ जाएगा आपका फोर यानी कि थ्री थाउजेंड। ऐसे इसमें आ जाएगा twenty five thousand, eight thousand and six thousand. अगर बच्चों इसे ऐड करते हैं तो ऐड करने पर क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स यानी कि thirty thousand, twenty three thousand and thirty nine thousand. सही है, ऑप्शन पर ध्यान दें। तो देखो पहले वाले में जो आ रही है वो आपकी आ रही है थर्टी थाउजेंड, दूसरे में ट्वेंटी थ्री और तीसरे में थर्टी नाइन। तीनों ब्लेज की आ गई एक्स वाई जेड। चलो भाई अब करा total number of toilets that can be expected after the promotion in village X and Z. ठीक है, क्या कॉस्ट दी हुई है, एक में दो परसेंट है, एक में चार है, दूसरे में बीस है। दो, चार और बीस। तो पहले इनकी जो कॉस्ट है उसे कुछ मान लेते हैं, ए बी सी ले लो। हमारे पास क्या है matrix 400, 300 एंड 100, 300, 250 और 75, 500, 400 एंड 150। और बच्चों परसेंटेज कितनी दी हुई है, तो परसेंटेज की अगर बात कर रहे हैं तो वो हमारे पास है दो, चार और बीस। चलो भाई दो परसेंट, चार परसेंट और बीस परसेंट मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई में वही पहले चेक कर लेते हैं क्या पहले वाले का कॉलम और दूसरे वाले की रो सेम है, तो समझ में आ रहा हाँ है। मल्टीप्लाई करी क्या आता है, four into two eight hundred divide by hundred. फिर थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व हंड्रेड अपॉन हंड्रेड, और उससे अगला हो जाएगा टू थाउजेंड अपॉन हंड्रेड। फिर उससे अगले पे आते हैं थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा बच्चों, six hundred upon hundred plus thousand upon hundred, और ये आ जाएगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड अपॉन हंड्रेड। तीसरे पाएंगे तो थाउजेंड अपॉन हंड्रेड। बस करना क्या है, रो की कॉलम वाइज करनी है, पहले एलिमेंट को पहले एलिमेंट से लेना है, दूसरे को दूसरे से लेना है।
और तीसरे को तीसरे से, सही है। ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड अपॉन हंड्रेड। अब अगर देखें तो बच्चों क्या क्या बच रहा है, eight plus twelve plus twenty, ठीक है, six plus ten plus fifteen, ten plus sixteen plus thirty. तो ये कितना आ जाएगा, पहला ट्वेल्व और एट हो गए ट्वेंटी एंड ट्वेंटी हो गए फोर्टी, ये हो जाएगा तुम्हारा थर्टी वन और ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। हमसे पूछा गया था एक्स में और जेड में, तो फोर्टी और फिफ्टी सिक्स, फोर्टी और फिफ्टी सिक्स, ये रहा फोर्टी और ये रहा फिफ्टी सिक्स। तो क्लियर है आपको इतना। तो क्या किया गया था, हमारे पास तीन तरह के मोड्स दिए गए थे, उनके लिए कॉस्ट दी गई थी, फिर ये था कि कितने एक्सपेक्टेड टॉयलेट्स हैं हर प्लेस के लिए वो निकाला, उसमें दो परसेंट, चार और ट्वेंटी परसेंट। सिंपल मल्टीप्लिकेशंस पर बेस्ड ये पैसेज था दो matrix के बीच में। और बिल्कुल ध्यान रखो कि मल्टीप्लाई तभी पॉसिबल है बच्चों जब पहले matrix का कॉलम और दूसरे matrix की रो सेम है। क्लियर है इतनी बात? तो आसान सा पैसेज था और आपको क्लियर भी हो गया होगा। तो बच्चों आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.